Welcome back guys, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल learning lake पर, जहां पर मैं आपको H T M L, C S S, J S और बूटस्ट्रैप जैसी लैंग्वेजेस सिखाने वाला हूं। तो गाइस, पिछले वीडियो में हमने देखा था एच टी एम एल के I D attribute के बारे में, और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एच टी एम एल के आई फ्रेम्स, इस एट्रीब्यूट, इस टैग के बारे में आज हम देखने वाले हैं। iframe tag के बारे में हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो क्या है दोस्तों iframe? तो जो iframe tag है वो हम यूज़ करते हैं किसी भी वेबसाइट का। यदि आपको जो पेज रहता है, कोई उन वेबसाइट रहती है उसका जो पेज रहता है वो आपके पेज में यदि आपको दिखाना है उस वेबसाइट का पेज, तो आप वहाँ पर iframe attribute का यूज़ करते हो। जैसे कि यहाँ पर इन्होंने एग्जांपल में आपको बताया है, इन्होंने खुद के वेबसाइट का पेज यहाँ पर यूज़ किया है iframe attribute में। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने देखिए खुद ही खुद ही वेबसाइट का, इनकी जो वेबसाइट है उसी वेबसाइट का पेज इन्होंने यहाँ पर यूज़ किया है। तो इस तरह से iframe एक, एक बॉक्स रहता है जिसके अंदर अपन वेबसाइट का पेज दे सकते हैं, हमारी जो वेबसाइट रह सकती है वो पूरी वेबसाइट हम दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं किस तरह से आपको iframe tag का यूज़ करना है। तो सबसे पहले आपको आपको जो फाइल बना लेनी है, नई ट्यूट सिक्सटीन नाम की एक फ़ाइल बना लेनी है, और उसमें आपको iframe आप जैसे लिखोगे तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा आपका आईडी, आपको सपोर्ट करेगा यहाँ पर। और वहाँ पर आपको क्या करना है, आपको दो यहाँ पर एट्रीब्यूट दिखाई देंगे, एक बॉर्डर, फ्रेम बॉर्डर करके और एक सोर्स। ये दो एट्रीब्यूट आपको यहाँ पर दिखाएंगे। तो यहाँ पर जो फ्रेम बॉर्डर है वो आपको फ्रेम देने के लिए, आपके जो आई फ्रेम रहेगा उसको जो बॉर्डर देना है उसके लिए वो यूज़ होता है। सोर्स में हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम वेबसाइट का लिंक देते हैं, वेबसाइट का जो यूआरएल रहता है वो देते हैं। तो जो गूगल, यूट्यूब और फेसबुक, इंस्टाग्राम इस तरह की वेबसाइट है दोस्तों, वो उनका जो iframe है वो हमें प्रोवाइड नहीं करती है, हम उनका iframe यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। यदि मैं यहाँ पर W W dot Google dot com डालूँ और मैं इसे स्टार्ट कर दूँ तो देखिए मैं यहाँ से गो लाइव करके इसे स्टार्ट कर दूँगा और मैं यहाँ पे इसे लोकल होस्ट पर चालू कर दूँगा। तो देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर can not get H T M L W dot Google dot com ये नहीं दिखाई दे रहा है। और यदि आप इस तरह से भी यहाँ पर डालते हो H T T P S और फिर भी आप यहाँ पर जाते हो तो आपको इस तरह से कुछ दिखाई देगा। तो जो गूगल यूट्यूब जैसी वेबसाइट है वो आपको iframe प्रोवाइड नहीं करती है, उनकी वेबसाइट का वो iframe आपको लेने नहीं देती है। आप उनकी वेबसाइट को खुद के वेब पेज में दिखा नहीं सकते हो, क्योंकि वो वेबसाइट थोड़े बड़े हैं और सिक्योरिटी के इश्यूज़ के कारण वो आपको उनका iframe यहाँ पर लेने नहीं देती है। आपके वेबसाइट में वेबसाइट के कारण उनकी वेबसाइट को कुछ यहाँ पर डिफेक्ट हो सकता है, इसके लिए वो आपको उनकी वेबसाइट का iframe लेने नहीं देती है। तो मैंने एक वेबसाइट बनाई थी दोस्तों, उस वेबसाइट का मैं आपको iframe लेकर दिखाऊंगा और यहाँ पर किस तरह से आपको यूज़ करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, iframe लिखेंगे। तो दोस्तों मैं इसे यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ और मैं मेरे वेबसाइट का लिंक यहाँ पर दे देता हूँ जो मैंने फ़िलहाल में ही अभी बनाई थी। Simply H T M L, C S S और जे एस और बूटस्ट्रैप का यूज़ करके मैंने वो वेबसाइट यहाँ पर बनाई थी, जिसका यू आर एल था Jay Bhakte डॉट टी के। तो दोस्तों जैसे हम इस पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर मैं इसका बरोबर पाथ दे देता हूँ, नहीं तो चेंजेस हमें यहाँ पर पता नहीं चलेंगे। तो यहाँ पर किसी कारणवश हमारी वेबसाइट दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि उसे वो यूआरएल नहीं मिल रहा है। तो मैं यहाँ पर एच टी टी पी एस और इस तरह से दे देता हूँ, अब मिल सकता है उसे यूआरएल। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए उसे यूआरएल मिल चुका है और जो मेरी वेबसाइट है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। यहाँ पर मैंने न्याव बार लगाया था दो, और ये आगे का न्याव बार हमारा था। यहाँ पर अलर्ट्स लगाए थे मैंने, जिसे हम कैंसिल कर सकते हैं। तो ये वेबसाइट में यहाँ पे बटन्स थी, तो ये मैं आपको यहाँ पर बड़ा करके दिखा देता हूँ। तो हमारा जो iframe रहता है उसमें दो एट्रीब्यूट और रहते हैं, हाइट और विड्थ के। हाइट और विड्थ, ये दो एट्रीब्यूट यहाँ पर रहते हैं, तो उनका हम यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ पर इसका हाइट दे देता हूँ 700 और विड्थ भी दे देंगे हम इसकी 700। तो देखिए ये यहाँ पर बड़ा हो चुका है। तो देखिए आप यहाँ पर हमारी वेबसाइट देख सकते हो। तो आपका जो पेज रहेगा उस पर आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इसकी जो मैं हाइट है वो और बड़ी कर देता हूँ मैं, और विड्थ थोड़ी कम कर देता हूँ।
तो मैंने हाइट दे दी 800 और विड्थ दे दी 400। तो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। तो ये वेबसाइट मैंने बनाई थी दोस्तों, तो मोबाइल में कुछ ऐसी दिखाई देती थी। तो देखिए ये आधार कार्ड की वेबसाइट थी दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने एक बटन बनाया था जिसमें आपको सभी डिटेल्स मिल जाएंगी। यहाँ पर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, आपका फॉर्म यहाँ पर आपकी डिटेल्स फिलअप कर सकते हो। तो इस तरह से वेबसाइट मैंने बनाई थी दोस्तों। लॉग आउट कर सकते हो आप, फिर से उसी पेज पर आ सकते हो। यहाँ से आप साइन इन साइन अप कर सकते हो, इस बटन से साइन अप कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह की वेबसाइट आप बना सकते हो। और ये दोस्तों मैंने वेबसाइट सिंपली जो कोर्स हमारा चल रहा है उसी ऊपर से बनाई थी। तो ये आपको पैशनेट कर सकता है ये सीखने के लिए। तो जब आप ये सब सीख जाओगे तो आप भी इस तरह की वेबसाइट बना सकते हो और हम भी हमारे इसमें प्रोजेक्ट में बनाएंगे इस वेबसाइट। तो देखिए इस तरह से बटन्स मैंने दी थी। तो इस तरह की वेबसाइट आप आपके इसमें पेजेस में यूज़ कर सकते हो, उसे ही हम iframe बोलते हैं। तो देखिए ये मेरे वेबसाइट का पेज है, उसके अंदर मैं एक दूसरी वेबसाइट का भी पेज यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि दूसरी वेबसाइट भी मैं इसमें चला रहा हूँ। तो iframe इसी के लिए यूज़ होता है। तो देखिए मैं हमारे पेज पे चले गया हूँ, इसको पूरा यूज़ कर रहा हूँ मैं इस वेबसाइट को। लेकिन सभी वेबसाइट आपको अधिकार नहीं देती है उनके वेबसाइट का यूज़ करने का। जैसे कि मैंने आपको बताया यूट्यूब, फेसबुक, गूगल जैसी वेबसाइट आपको अधिकार नहीं देती है। इसके लिए हम iframe का ज़्यादा यूज़ भी नहीं करते। लेकिन मैं आपको यहाँ पर इसका यूज़ बता दे रहा हूँ कि हम किस किस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपकी यदि कोई वेबसाइट है, कोई ब्लॉग है, तो आप वहाँ पर आपके पेज में उस ब्लॉग को यूज़ कर सकते हो। जैसे मेरी ये वेबसाइट थी तो इसे मैं यूज़ कर सकता था। तो उसी तरह आपकी यदि कोई वेबसाइट है तो आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो हमने attributes देख लिए यहाँ पर iframe के। उसी तरह यहाँ पर और भी देखिए टाइटल एक एट्रीब्यूट है जिसमें हम डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, तो ये भी एट्रीब्यूट रहता है टाइटल, जिसमें आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हो, कंटेंट दे सकते हो आपके इस वेबसाइट के बारे में। तो डिस्क्रिप्शन में आपके वेबसाइट के इस ये इंफॉर्मेशन मिल जाती है। यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन दे सकते हो, टाइटल वगैरह दे सकते हो। यानी कि क्या होगा टाइटल से, जब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, जैसे हम इस iframe पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको साइड में एक एरो करके दिखाई देता है। टाइटल का यूज़ आपने देखा ही होगा। यदि मैं यहाँ पर लिख दूँ टाइटल एच वन में, एच वन। तो देखिए मैं एच वन के बाद जाऊंगा जैसे, तो देखिए यहाँ पर एच वन टैग करके आपको दिखाई दे रहा है, ये जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए एच वन टैग करके बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, उसे हम टाइटल बोलते हैं। तो वहाँ पर आपके किसी भी पेज की इन्फॉर्मेशन वहाँ पर पता चल जाती है कि ये एलिमेंट किसके लिए यूज़ होता है। तो दोस्तों इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर iframe का यूज़ कर लिया है। और भी iframe में दोस्तों बॉर्डर रहती है, बाय डिफ़ॉल्ट बॉर्डर रहती है आपके iframe में, आप देख सकते हो यहाँ पर बॉर्डर आपको दिखाई दे रही है। तो ये बॉर्डर यहाँ पर ऑलरेडी रहती है, आप इस बॉर्डर को नन भी कर सकते हो by using the style attribute. तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे iframe में। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ स्टाइल और यहाँ पे बॉर्डर, बॉर्डर में कर दूंगा नन। तो ये जो बॉर्डर रहेगी वो चले जाएंगी। तो देखिए यहाँ पर बॉर्डर चले चली गई है दोस्तों। देखिए आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी बॉर्डर नहीं दिखाई दे रही है और इसके लिए बेटर दिखाई दे रहा है। और आप आपके मनपसंद यहाँ पर बॉर्डर भी दे सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर स्क्रॉल बार मिलता है क्योंकि ये iframe है, ये कोई वेबसाइट यहाँ पर लाइव नहीं है, ये iframe है, यानी कि एक फ्रेम है ये। इसके लिए इस तरह से आपको एक स्क्रॉल बार यहाँ पर मिलता है। तो उसके बाद में यहाँ पर मैं बॉर्डर नन कर दिया हूँ, तो मैं यहाँ पर असली बॉर्डर भी दे सकता हूँ। जैसे कि मैं इसे यहाँ पर मिटा देता हूँ और एक नई बॉर्डर यहाँ पर दे देता हूँ। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक बॉर्डर दे देंगे। तो मैं दे देता हूँ टू पिक्सल सॉलिड रेड। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर बॉर्डर दे दी है और मैं इसे टॉगल वर्ड रैप कर लेता हूँ ताकि आपको बराबर दिखाई दे। तो मैंने बॉर्डर यहाँ पर दे दिया, आप देख सकते हो, सेव कर लिया है मैंने। और अब देखना आपको यहाँ पर बॉर्डर दिखाई देंगे रेड कलर की। तो देखिए आपको यहाँ पर बॉर्डर दिखाई दे रही है रेड कलर की। तो इस तरह से आप बॉर्डर का भी यूज़ कर सकते हो, स्टाइल आप दे सकते हो आपके हिसाब से। इसके लिए मैंने बोला था स्टाइल का जो लेक्चर था वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, उसमें आपको स्टाइल के attributes, स्टाइल की जो प्रॉपर्टीज़ वो पता चल गई थी। तो यहाँ पर इस बॉर्डर को रिमूव कर सकते हो आप नन करके, वो भी मैंने बता दिया आपको। आप किसी भी लिंक से आपके इस वेब पेज पे टारगेट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ पर इन्होंने एक एग्जांपल बताया है, यहाँ पर बताया कि आप क्या कर सकते हो, the target attribute of the link must refer to the name attribute of the frame. आप क्या कर सकते हो, एक पैराग्राफ में इस तरह से एंकर टैग लगा सकते हो और उस एंकर टैग में आप क्या कर सकते हो, एक वेबसाइट का नाम दे सकते हो और उस पर जैसे इंसान क्लिक करेगा, कोई बंदा उस पर क्लिक करेगा तो वो आपके इस iframe पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर हम एग्जांपल ले ही लेते हैं, लेकिन उसके लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले आपका जो iframe है उसमें नेम इस एट्रीब्यूट का यूज़ करना है ताकि वो यहाँ पर ही टारगेट कर सके। तो नेम में मैं क्या दे दूँगा, iframe नेम, या फिर मैं यहाँ पर माई iframe भी लिख सकता हूँ, कुछ भी नेम दे सकते हो आप, क्योंकि हमें टारगेट करना है। जैसे आईडी और क्लास से हम टारगेट करते थे। तो यहाँ पर मैंने एक पैराग्राफ ले लिया है, उसमें मैं क्या करूँगा, यहाँ पर हमारे वेबसाइट का नाम दे दूँगा Jay Bhakte डॉट कॉम। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर पाथ दे देता हूँ जो वेबसाइट हमने बनाई है। तो क्या होगा अब दोस्तों, जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, इस लिंक पर क्लिक करूँगा, देखिए मैं मेरे वेबसाइट पर आ गया हूँ यहाँ पर, और देखिए यहाँ पर आपको नीचे लिंक दिखाई दे रही है, आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको यहाँ पर लिंक दिखाई दे रही है, इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो देखिए आप हमारे वेबसाइट पर आ चुके हो। तो ये वेबसाइट है दोस्तों, ओरिजिनल वेबसाइट ये थी, यहाँ पर आप आ चुके हो। तो देखिए इस तरह से आप इस वेबसाइट पर आ गए हो। तो हम इस तरह से यूज़ कर सकते हैं iframe का। तो और कुछ नहीं दोस्तों, आपको यहाँ पर यूजेस बताए हैं, या आप इसका यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, अभी तो मैंने आपको उस पेज पर लेके गया है आप, लेकिन आप टारगेट इसका यूज़ करके आप इस iframe को भी कॉल कर सकते हो। देखिए जैसे हमने यहाँ पर यूज़ किया था टारगेट iframe ए, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, iframe नेम ये लिख दूंगा। तो अब क्या होगा, वो हमें यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसी पर लेकर आ जाएगा, इसी iframe पर वो लेकर आ जाएगा। देखिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे ये रिफ्लेक्ट कर रहा है, मैंने इसके पहले लिंक दी थी।
तो वो लिंक के कारण आपको क्या कर रहा था, उस पर लेके जा रहा था। लेकिन मैंने अब टारगेट सेम दे दिया है, यहाँ पर जो नेम दिया था iframe का वही यहाँ पर एंको टैग में भी मैंने टारगेट करके वही नेम दे दिया है। इसके लिए अब जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको वो उस iframe पर लेकर आ जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे यही iframe मिल रहा है। तो इस तरह से आप टारगेट कर सकते हो। तो यहाँ पर समरी दी गई है। तो यही दोस्तों यहाँ पर इम्पोर्टेंट इसके attributes थे और ये iframe का यहाँ पर यूज़ था। तो आशा करता हूँ आपका वीडियो समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। और यदि कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, बिंदास कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का आंसर ज़रूर से दूंगा। और इस वीडियो को आपके दोस्तों को शेयर करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह के और नए वीडियोस यहाँ पर मिलते रहे। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।